प्रिय भाइयों और बहनों, जय जोहार। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। छत्तीसगढ़ में कल और आज दो दिन स्वैच्छिक रूप से कर्फ्यू का शत प्रतिशत पालन आपने किया है। बड़े शहरों ही नहीं, अपितु छोटे छोटे गांवों में भी लोगों ने अपने आप को घरों तक सीमित रखकर अभूतपूर्व सामाजिक और राष्ट्रीय दायित्व का पालन किया है। कोरोना वायरस की महामारी से बचने और लड़ने में यह अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान है। आप आज आपके सहयोग से मेरा विश्वास अब प्रबल हो गया है कि अगले कुछ हफ्ते यदि हमने इसी तरह से अपने दायित्व का पालन किया और अपने घरों में रहें तो हम छत्तीसगढ़ और देश में कोरोना को हराने में कामयाब हो जाएंगे। मुसीबत के समय छत्तीसगढ़ और देश के लोगों ने हमेशा समर्पण और देश प्रेम का भाव दिखाया है। हमने छत्तीसगढ़ में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए कई आवश्यक फैसले लिए हैं। विश्व भर में कोरोना वायरस से बचाव के लिए लाॅकडाउन या आइसोलेशन को ही एकमात्र कारगर तरीका माना गया है <clears throat> और वो इसका कड़ाई से पालन भी कर रहे हैं। केंद्र शासन ने 31 मार्च तक यात्री रेल सेवा को बंद कर दिया है। छत्तीसगढ़ में भी वायरस के फैलाव को रोकने के लिए हमने 31 मार्च तक शहरी क्षेत्रों में कर्फ्यू को बढ़ाने का निर्णय लिया है। इस दौरान सभी कार्यालय, संस्थान, परिवहन सेवाएं और अन्य गतिविधियां बंद रहेगी। अति आवश्यक सेवाएं जैसे मेडिकल शॉप, किराना दुकानें, जनरल स्टोर, सब्जी, दूध, पेट्रोल पंप, घरेलू गैस आपूर्ति सेवा सतत रूप से जारी रहेगी। इसके साथ ही बिजली आपूर्ति, जल प्रदाय सेवाएं, नगर निगम की साफ सफाई और कचरा निपटान सेवाएं तथा आवश्यक वस्तुओं के कमर्शियल परिवहन सेवाएं भी पहले की तरह निर्बाध रूप से कार्य करती रहेगी। नागरिकगण स्वास्थ्य सेवाएं के लिए 104 एवं अन्य किसी भी प्रकार की समस्या के लिए 112 नंबर डायल कर संपर्क करें। यह निर्णय कठोर है, लेकिन आपके आपके परिवार के जीवन की रक्षा के लिए ऐसा करना आवश्यक है। इस संकट की घड़ी में आपका मुख्यमंत्री, सरकार और उसके महकमे आपके साथ है। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सबके सहयोग से हम इस महामारी पर विजय पाने में सफल होंगे। धन्यवाद।